तो हेलो गाइस गुड मॉर्निंग एन वेलकम वेट ते माइन वीडियो मैं हूँ देव और आपका स्वागत करता हूँ मेरे न्यू व्लॉग में तो जैसा कि आपने इतना रिक्वेश्ट किया था कि एक केमपस टूर पर वीडियो लाइए तो मैं लेकर आचुका हूँ आपक हमारे कॉलेज की तरफ हम फोच चुके हैं हमारे कॉलेज केमपस के बाहर तो यह हमारे हॉस्पिल जाने का रास्ता और यह है हमारे केमपस के अंदर जाने का रास्ता तो चलिए चलते हैं हमारे केमपस के अंदर और आपको दिखाते हैं हमारे college के बारे में हम फ़ुच चुके हैं हमारे college के main gate जहां उपर में लिखा होगा है अटल विहार रिवाजपी इस्मिती चीकिस्ता महाविद्याला है तो चली चलते हैं हमारे college के अंदर तो यहाँ पे गाट भाई या लोग बैठे गोवे हैं तो चली चलते हैं अंदर की तरब तो हम अंदर आ चुके हैं अब यहाँ से अंदर आते ही हमें दीखता है हमारे college का यह बड़ा सा campus जो कि आप देख सकते हैं अंदर की तरब हम पहुच चुके हैं हमारे college campus के अंदर तो आपको यहाँ देखने को मिलता है हमारे कॉलेज का भव्य हॉस्पिटल जिसका अपात कालिन गेट है उस एरिया में और में गेट है इधर तो हम आपको वहाँ जाके भी दिखाएंगे तो आएए चलते हैं इधर हमें यहाँ देखने को मिलता है हमारा अवासी परी सर जहां लाइन से हमारे स्टाफ कटर बने हुए हैं और आपको इधर देखने को मिलेगा हमारा औरिटोरियम जहां हमारे कल्चर प्रोग्राम्स कल्चर इवेंट्स होते रहते हैं आपने मेरा आइरिस वाला वीडियो भी देखा होगा जिसकी पूरी सुट प्रफ्टिंग यहीं हुई थी और पिया सामने देखने मिलता है हमारा फूर्तल ग्राउंड जहां पर हमारे फूडवाल चोटा रूफ होता है फूट सल वह खेले खेला जाता है हमारे senior sir और हमारे बहराल है तो यह है वह ग्राउंड जो आपको देखने को मिल रहा है यहां तो गाई सेली चलते हैं हमारे हॉस्पिटल के में गेट की तरफ जो कि आपको ज़र नियास दिखी रहा होगा तो आपको जैसा कि देखने को मिल रहा होगा हमारे भव्य सुन्दर हॉस्पिटल तो आपको यह जो सामने गेट दिख रहे हैं यह हमारे हॉस्पिटल का में गेट जहां से मेंली हमारे स्टाप जो मेंबर हैं वही जाते हैं जो हमारे पेसिंट के लिए जो रास्ता बना हुब है वो उस कोने में है जो गाइस यह है हमारे होस्पिटल का में गेट जश्ट हमारे पिछे और जश्ट साइड में बना हुआ हमारा पार्किंग जो कि आपको देखने लेगा इस साइड में और ऍnd ups यह सो गाइस हम पहुचे है हमारे कॉलेज़ के सबसे महत्व पूर्ण इस्थान जो कि यह हमारे केमपस ट्री वाले सिस्थान जिते हम प्यार से घiesta ते हैं सीसी यह यह त्री बहुती मोहत्यपुर्ण है वह रस्ति महीं है क्योंकि यहां से संबंदित भूश सारी कहानिया हमारे कॉलेज में प्रच्छित है तो इस्ट्री के जश्ट बगस्त है में दिखता है हमारे में कॉलेज बिल्डिंग जो कि आप देख सकते हैं आपको दीखी रहा होगा जो कि हम अभी जश्ट जाने वाले हमारे कॉलेज की तरफ तो गाइस हम पहुच चुके हैं हमारे main college building के सामने तो आपको देखने को मिलता है हमारा main college जट सामने तो college के अंदर का part मैं किसी और वीडियो में कवर करूँगा हलाकि अंदर है हमारा badminton court और TT का table तो हम चलते हैं आपको दिखाते हैं वो वाला area तो चलिए हमारे साथ जो किये हमारे इस college के सुन्दर परिसर में एक बहुती तोई तरी स्थान है जो किये हमारे इस हन्मान जी का प्यारा समंदिल जो कि आपको देखने को मिल रहा है हमारे सामने तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया था हमारे college के दूसरे यहां से जो हमारे college में अपना इलाज कराने आते हैं वह लोग जाते हैं तो चलिए आपको दिखाते हैं इसके बारे में और एक बात और हमारे जैस सामने है parking के सुईधा जो कि आप देख सकते हो तो चलिए देखते हैं हम पहुंच चुके हैं हमारे hospital के पीछे जहां हमें देखने को मिलता है हमारा आट ओप सी रूम गैस प्लांट एरिया हमारा इस्टोर रूम और एक बड़ी सी पानी की टंकी जिससे हमारे college में पानी सप्लाई होता है और एक गैस प्लांट एरिया उधर भी है हम पहुंच चुके हैं हमारे college के क्रिकेट ग्राउंड जो की फुटबाल ग्राउंड भी है क्योंकि यह फुटबाल भी खेलते हैं हमारे college building जो कि यहां है कि उसके पीछे और हमारे राइट कॉर्णर में आपको दिखने की मिलेगा अपना वार्स केमपस और जस्ट सामने मिलेगा अपना ग्राउंड तो चलिए आपको दिखाते हैं हमारा ग्राउंड हलाकि अभी पानी की रहा है पानी की रहा है इसलिए थ तो यह है हमारा cricket ground तो देखिए हमारा यह है cricket ground तो अब हम जाने वाले हैं हमारे boys hostel campus के अंदर तो मिलते हैं आपसे बने रहे हैं मेरे इस वीडियो में तो guys अब हम चलते हैं Boys Hostel Campus के अंदर तो आएए चलते हैं अंदर के तरफ तो आपको हमारे ज़सान में देखने को मिलता है हमारा Undergraduate Hostel No.1 जहां हम वर्तमान में हमारे respected दोहर 18 बेच और 20 बेच के seniors रहते हैं तो आएए अंदर के तरफ तो guys आपको मेरे right side में देखने को मिलता है हमारा Intense Hostel जहां पर हमारे respected interns रहते हैं तो चलते हैं आगे तरफ तो यहां आपको देखने को मिलेगा Intense Hostel के ज़स्ट भगल में है हमारा JR Hostel जहां पर junior resident doctors रहते हैं तो आएए मेरे पिछे पिछे हम पर चुके हैं अंडर graduate hostel नंबर टू तो यूजी hostel नंबर टू के ज़स्ट सामने हमको देखने को मिलता है हमारा कि वाली वाल का ग्राउंड जो कि फिलाल अभी बारिस का मौसम है तो पुरा घंस्फुस वहां उख चुका है जो कि बारिस के खतक होते ही साफ हो जाएगा तो आपको मैंने अपने पिछली यूडियम बताया था कि आपको senior hostel से मेस लगाना पड़ेगा तो आपको दिखाते दिखे हैं हमाँ यूजी टु हॉस्टल के मेस में तो यहहां का मैस कर दो तो देख सकते हो तो यहां आपको इस तरह को इजाय में रखने मिलता है यहां पीने के पानी है हाथ दोने के लिए के बैस्वी बना हुआ है और यहां मेस के करमचारी अपना पर काम कर रहे हैं तो गाईस यहीं था UJ2 होस्टल गाईस जासा कि मैं आपको अभी दिखाया है यह था हमारा वास होस्टल केंपश तो अब चलते हैं गल्ष होस्टल केंपश के पास तो वहां हम दिखाते हैं तो चलिए गाईस चलते हैं तो गाइस हम पहुच चुके हैं गल्स हॉस्टल केंपस चलिए ते हैं अंदर की तरफ तो हमारे ज़स सामने हमें देखने को मिलता है अंदर केज़वेट हॉस्टल नंबर टू जो ज़स आपको सामने ही है तो आए अंदर की तरफ तो गाइस आपको मेरे लेट साइड में देखने को मिलता है इंटर्स हॉस्टल जहां पर हमारे रिस्पेक्टेट इंटर्स में लोग रहते हैं तो आगे आए पीछे के तरफ मेरे आपको देखने को मिलता है लेट साइड में जेयर हॉस्टल जो की ज़स्ट इंटर्स हॉस्टल की साइड में है तो यहां पर रहते हैं हमारे रिस्पेक्टेट जेयर मैं तो गाइस चलते हैं आगे के तरफ आपको ज़स्ट मेरे पीछे देखने को मिलता है अंडर्स ग्रेजवेट हॉस्टल नमबर वन जो की ज़स्ट मेरे पीछे है आप देख सकते हो तो आगे बढ़ते हैं इस हॉस्टल के इंपस में आपको यहां मेरे राइट साथ में देखने को मिलता है वाली वाल का एक खूट जो कि हमारे मेम लोगों के लिए हैं तो यहां से एक बास्केट वाल का ग्राउंड भी है जो कि अभी बन रहा है बनना नहीं है तो कि जैस्ट मेरे रच्ट साइड में है और यहां आपको पीशे देखना को मिलता है हमारा फस्ट ये वाइस हॉस्टल जहां पर हम रहते हैं इसको मैंने कवर किया था प्लास्ट वीडियो में तो आप वह वेड़े जा गर देख सकते हो तो यही रहा हमारा केमपस ज इस लोग में इतना ही मिलते है एक न्यू लोग में एक नए टूर के साथ एक नए टॉपिक के साथ अब तक के लिए बाई